राची के अलवट एका चौंक से ये सीधी तस्वीरे आप देख रहे हैं। नियोजन नीती के खिलाब छात्र सणक पर उत्रे हैं और ये मसाल जलूस निकाला गया है। राची के जैपाल सिंग स्टेडियम से ये मसाल जलूस निकला और इस वक्त राची के अलवट एका चौंग पर पहुँचा है। आपर नारे लगाये जा रहे हैं और कहा जा रहा है। और बाहरियों को बैक डॉर से जो भी प्राइवेट में भी जो बोलें 75 पर से इस्थानियों को नौकरी देने का बात किये थे। उसमें भी बहुत सारा हो मानना है। उसमें भी आपको कडाई से नियम सक्ती से फालन करने का जोरत है। और ये इस मसाल जुलुस के माद्यम से हम लोग बोलना चाहते हैं 10-11 को आज हम लोग का योजनाबद तरीके से आंदोलन चल रहा है। क्या बोलने हैं अब लोग क्या दिक्कत होगा है। को बता दिसलिए चात्र जागिया और चात्र के सासत अभी भावक भी सड़क पर उत्रिया और जार्खन में ततकल खतियानादारी अस्थानियों निति हम लोग लागू करवा के रहेंगे जार्खन आदिवासी मुलवासिकता जिंदाबाद। यह देखिए हाथों में जो पोस्टर है उस पर लिखा है खतियानी नियोजन लागू करो। तो क्या लगता है कि यह संभव है दुरत खतियानी नियोजन लागू करो। चाहिए और यहां के आदिवासी मुल वासी सदान जो यहां के मूल है उनी को सिर्फ नियोजन मिलना चाहिए और इसी के विरोध में आज हम सभी जार्खंडी छात्र कल दो दिन 10 और 11 पूरे जार्खंड बंद करने का आवाहन कर रहे हैं। पिल्कुल यह देख सकते हैं कि अलबटे का चौक का यह नजारा बंदी से एक दिन पहले यह मसाल जुलूस निकाला गया है और इस मसाल जुलूस में सैकडो की संक्या में छात्र यहां सामिल हुए हैं। और वे लगातार मुखर होकर बोल रहे हैं कि किस तरह से 60-40 वाली जो नियोजन मीती है उसका कितना असर पड़ेगा। यह तस्वीर आप अलबाटे का चौक से देख रहे हैं जहां पर हाथों में पोस्टर बैनर लेकर यह चात्र जो है विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। पोस्टर पर जो है आप देख सकते हैं यह देवेंदर नातमातो जो चात्र नेता हैं वो है और लगातार अपना विरोध दर्श करा रहे हैं सरकार तक आवाज पहुचाने की कोसिस यहां से कर रहे हैं। जाल बोस्टर प्रभाव जिस आवें झाल बॉड़कर बोस्टर विरोध उड़ाव जाड बाहें।